मारुति suzuki Celerio ये गाड़ी जो है वापस से कुछ नए changes के साथ लॉन्च की जाएगी। यानी कि भाई जो celerio है इसका फेसलिफ्ट अवतार इंडिया में आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि भाई गाड़ी की सेल फिगर अच्छी नहीं आती है। तो बेटर सेल फिगर के लिए मारुति suzuki कंपनी अपनी celerio में काफ़ी भयानक changes करने वाली है। गाड़ी के इंजन से लेके फीचर तक लेकर साथ ही गाड़ी के जो लुक्स है ना वो भी इन्हेंस कर दिए जाएंगे। प्राइस भी भाई थोड़ा बहुत तो बढ़ेगा, उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं गाड़ी का इंजन का डिस्प्लेसमेंट। तो भाई जो celerio है ना इसमें आपको इंजन मिल जाता है नौ सौ अट्ठानबे सीसी का, जो कि भाई आपको पेट्रोल इंजन के साथ ये गाड़ी मिल जाती है। गाड़ी का जो माइलेज है ना वो आपको 19 से 20 का मिल जाता है पेट्रोल पे, और सीएनजी पर भाई आराम से आपको 28-30 तो दे ही देगी। और जो पावर फिगर है वो भी आपको भाई काफ़ी ज़्यादा बेटर मिल जाती है। इंजन जो है भाई वो आपको के टेन सी टाइप का देखने को मिल जाता है। इसमें जो है भाई आपको लगभग मिल जाएगा 70 बी एच पी का पावर, पावर इन्हेंस हो जाएगी। और गाड़ी में आपको लगभग मिलेगा 93 एन एम के आसपास तक का टॉर्क। और ये गाड़ी भाई आपको BS6 phase two के आधार पर मिलेगी भाई, जो कि नया नॉर्म कंपनी ने लॉन्च किया है। और भाई गाड़ी में आपको petrol, petrol automatic, CNG option देखने को मिल जाएंगे। और भाई इन तीनों ही वेरिएंट में आपको सेम डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा। और इसमें जो है भाई आपको 3 सिलेंडर इंजन ही मिलेगा, लेकिन भाई मारुति suzuki का इंजन है तो साइलेंट रहेगा। गाड़ी में भाई आपको 5 गियर वगैरह देखने को मिल जाएंगे, 4 वॉल्व पर सिलेंडर रहने वाला है। और ये गाड़ी आपको 2 व्हील ड्राइव के साथ मिल जाएगी। इसका जो भाई वजन है ना अभी का वो आपको मिल जाता है 820 केजी, लेकिन भाई जो नया वेरिएंट आएगा फेसलिफ्ट तो भाई उसका जो वजन है ना वो करीब 100 से 150 किलो बढ़ने वाला है, क्योंकि भाई जो suzuki है इसकी बिल्ड क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है और भारत में इसको लेकर बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाया जाता है। तो ऐसे में यार suzuki गाड़ी में लोहा बढ़ाएगी और थोड़ा सा मजबूत बनाएगी, यानी कि कॉम्प्लान पीकर आने वाली है suzuki Celerio. बाकी यार भाई इसमें जो है आपको मिल जाते हैं काफ़ी अच्छे फीचर्स। भाई इसकी जो टॉप स्पीड है वो आपको मिल जाती है चौवन, एक सौ चौवन की। और भाई जो फ्यूल भाई कैपेसिटी है पेट्रोल टैंक की वो है 32 लीटर का। भाई हाईवे पे आपको ये गाड़ी माइलेज देगी 26 का, सिटी में 23 का, और भाई सर्टिफाइड है 25 का। लेकिन भाई कंपनी कुछ कहती है, सर्टिफाइड कुछ होता है और मिलता कुछ और ही है। इसमें जो है भाई आपको मिल जाएगा फ्रंट में डिस्क, रियर में ड्रम, और ये गाड़ी भाई A B S E B D के साथ आएगी। टायर की जो प्रोफाइल है ना वो आपको एक सौ पचासी साठ आर पंद्रह की मिल जाएगी भाई। ट्यूबलेस टायर मिल जाएंगे, रेडियल रहेंगे, अलॉय व्हील मिल जाएंगे जो कि ऑप्शन में होगा। जो भाई स्पेयर व्हील है वो पतला रहेगा डेली यूज़ के टायर के हिसाब से।
बाकी यार भाई बूट स्पेस आपको मिल जाएगा 313 लीटर का भाई। इसका जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है ना वो आपको टच स्क्रीन के साथ मिलेगा, जो कि भाई एप्पल और एंड्रॉयड कार प्ले के साथ आएगा भाई। गाड़ी की जो लंबाई है, ऊंचाई है, चौड़ाई है, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं भाई। ये गाड़ी आपको मिल जाएगी तीन हज़ार छः सौ पंचानबे एम एम लंबी, चौड़ाई आपको मिल जाएगी सोलह सौ पचपन एम एम की भाई, हाइट आपको मिल जाएगी पंद्रह सौ पचपन एम एम की, व्हील बेस आपको मिलेगा दो हज़ार चार सौ पैंतीस एम एम का। गाड़ी के भाई जो लुक्स है ना कंपनी वो चेंज करेगी भाई। गाड़ी में आपको बिल्कुल ही नया ग्रिल मिल जाएगा जिस पे कि आपको suzuki का थ्री डी में लोगो मिलेगा भाई। कंपनी इस गाड़ी में आपको बिल्कुल ही नया एलईडी का हेडलाइट देगी, साथ ही इसमें आपको बिल्कुल ही नया डीआरएल मिल जाएगा भाई। गाड़ी अंदर से बहुत ही चेंज हो जाएगी भाई, अंदर से आपको कुछ डुअल टोन एडिशन वगैरह देखने को मिलेंगे भाई, बाहर से भी आपको डुअल टोन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। और भाई कंपनी इस गाड़ी को ए टू जेड पूरा रीडिज़ाइन करने वाली है। इसकी भाई जो ओ आर बी एम है इन सब में भी चेंजेस मिलेंगे। और भाई जो celerio है ना इसका प्राइस आपको अभी मिल जाता है एल एक्स आई का पाँच लाख छत्तीस हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाती है। तो भाई जो वेरिएंट आएगा फेसलिफ्ट भाई वो आपको स्टार्टिंग मिलेगा पाँच लाख सत्तर हज़ार रुपये से लेकर भाई ये गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी और लॉन्च होगी आने वाले चार से छः महीने के बीच में। तो चाहो तो भाई आने वाले celerio का वेट कर सकते हो। तो भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।